Hey friends, what is up? Welcome to another video. I am your friend Rahul and it's Foodie Techie Rahul. Let's start it. So friends, मैंने एक सीरीज स्टार्ट किया था जिस सीरीज में मैं mobile और computer के सारे कंपोनेंट्स के बारे में आप लोगों को जानकारी दूंगा। तो आज इसका सेकेंड वीडियो है जो है ram के बारे में। इसके पहले मैंने प्रोसेसर के बारे में वीडियो बनाया था कि कैसे आपको एक प्रोसेसर को देख के एक phone खरीदना चाहिए, तो उसका वीडियो का लिंक यहाँ पर और यहाँ पर कहीं तो मिल जाएगा, आप देख लेना। तो आज उसका सेकेंड वीडियो ram के बारे में है, क्या है ram और क्या काम करता है ये ram, सारे कुछ इस वीडियो के बारे में जानेंगे। और कितना जीबी ram आपके लिए परफेक्ट होगा ये भी हम जानेंगे, क्योंकि आजकल mobile में twelve G B sixteen G B का ram भी आ चुका है, इसलिए हम जानेंगे कितना जीबी का ram आपके mobile के लिए सही होगा। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, ram इसका मतलब है random access memory. तो ये क्या है? तो जैसे एक हार्ड डिस्क होता है five hundred G B, one T B, two T B, तो ऐसे ही ram भी होता है two G B, four G B, eight G B, one G B भी होता है, sixteen G B, thirty two G B. तो क्या है ram? जैसे हार्ड डिस्क का मेमोरी होता है, ram भी एक मेमोरी है, बट ram इस हार्ड डिस्क के मेमोरी से बहुत बहुत ज़्यादा फास्ट होता है। क्योंकि ram बहुत कम मेमोरी होता है बट बहुत ज़्यादा फास्ट होता है। तो ये क्या काम करता है? तो हार्ड डिस्क क्या काम करता है? हार्ड डिस्क में आप कोई भी डाटा स्टोर करके रखते हो, बट ram में डाटा स्टोर नहीं होता। ram में क्या होता है, जब प्रोसेसर को मतलब आप कोई काम करने का इंस्ट्रक्शन देते हो, जैसे कि ऐप ओपन करने के लिए, तो वो ऐप का डाटा कहाँ पर रहता है? वो डाटा रहता है हार्ड डिस्क में। ram क्या करता है, उस डाटा को अपने में ओपन करता है। जितना फास्ट ram होगा, जितना क्लॉक स्पीड का ram होगा, क्लॉक स्पीड कैसे जानेंगे वो हम थोड़ा बाद में आते हैं। जितना फास्ट ram होगा उतना ज़्यादा स्पीड से आपका डाटा प्रोसेसिंग होगा और उतना ज़्यादा स्पीड से आपका जो ऐप है वो ओपन हो पाएगा। सेम computer में भी है, computer में भी कुछ आप ओपन करने जाओ, my computer हो गया, कोई आ, मतलब गेम्स हो गया, तो सब कुछ मतलब ओपन किससे होता है? ram से ही होता है। जब आप किसी भी ऐप में टच करते हो तो उस ऐप का डाटा ram में आ जाता है और ram उसको ओपन करता है आपके लिए। और जितना जीबी का ram होगा उतना ज़्यादा ऐप आप इसमें स्टोर करके रख सकते हो। मतलब क्या, आप रिसेंट ऐप में जाके जब आप बहुत ज़्यादा ऐप देखते हो ना, तो मतलब एक को प्रेस करते हो तो ओपन हो जाता है। तो ऐसा ही जितना जीबी का ram होगा तो उतना ऐप को वो एक साथ मैनेज कर पाएगा। मान लो आपके पास टू जीबी ram है, तो आप एक पबजी ऑन कर रहे हो, उसमें लग जाता है one point one eight G B RAM. तब आप जब एक फेसबुक उसके बाद ऑन करने जाते हो तो पबजी को ram को क्लियर करना पड़ता है, फिर ही आप एक फेसबुक ऐप को ऑन कर पाते हो, क्योंकि उसमें भी फाइव हंड्रेड एम बी मतलब डाटा लग जाता है ram का।
तो टू जी बी ram में तो इतना ज़्यादा मतलब डाटा नहीं लग पाएगा ना। अगर आपके पास फोर जी बी ram है तो आप दोनों ही ओपन कर सकते हो। तो यही था ram का कॉन्सेप्ट। आपको अगर ram का मैं एकदम सिंपल एग्जाम्पल बताऊँ तो आप मान लो आपके पास दो हाथ है, तो आप दो हाथ में दो काम एक साथ कर सकते हो, मतलब आपके पास टू जी बी ram है। अगर आपके पास फोर हाथ है तो आप चार काम एक साथ कर सकते हो, मतलब चार चीज़ एक साथ पकड़ सकते हो, तो आपका कैपेबिलिटी बढ़ गया ना। तो ऐसे ही आपके पास जितना ram होगा आपका उतना कैपेबिलिटी बढ़ेगा। अब D D R three, D D R four ये सब क्या है? तो डी डी आर के मतलब मैंने जो बताया क्लॉक स्पीड, प्रोसेसर को क्लॉक स्पीड में मेजर कराया जाता है, ram को डी डी आर के वर्जन में मेजर किया जाता है। जैसे कि डी डी आर टू से डी डी आर थ्री का स्पीड बहुत ज़्यादा अच्छा होगा, डी डी आर थ्री से डी डी आर फोर का स्पीड अच्छा होगा। उस उसमें eight hundred hertz, twelve hundred hertz, sixteen hundred hertz इस तरीके से डी डी आर को मेज़र किया जाता है। आपको यहाँ पर एक लिस्ट दिख रहा होगा, वहाँ पर आपको डी डी आर का मतलब डिटेल्स मिल जाएगा। तो यही था एक छोटा सा ram के बारे में डिटेल्स कि ram आपके मतलब mobile में कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपके मतलब मल्टीटास्किंग के लिए ram सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मतलब पार्ट है जो आपका मतलब पूरा काम कर पाएगा। तो आपके mobile के लिए कितना जीबी ram मतलब परफेक्ट होगा। अभी जैसे कि ऐप का साइज बहुत ज़्यादा बढ़ जा रहा है तो मतलब ram भी बहुत ज़्यादा कंज्यूम करता है वो ऐप। जैसे पबजी आप देख लो, वो जब आप प्ले करोगे तो वन पॉइंट वन एट से टू जी बी तक का ram वो मतलब खा लेता है पबजी। तो इसलिए जितना जी बी अभी ram होगा उतना बेटर है, but minimum eight G B RAM आपके mobile के लिए अभी बेटर होगा, वो फ्यूचर प्रूफ भी रहेगा। एट जी बी ram में फाइव सिक्स ऐप्स आपका रिसेंट टाइम में मतलब इंस्टेंट ओपन हो सकता है, इतना पावर एक एट जी बी ram में रहेगा। और जितना एडवांस ram होगा, मतलब जितना डी डी आर का ram होगा, D D R four maximum है अभी, तो जितना डी डी आर का ram होगा उतना ज़्यादा बेहतर होगा। तो आप ये सब देख के एक पी सी भी बना सकते हो कि डी डी आर फोर का ram ही आप यूज़ करो, और अगर mobile भी लो तो मिनिमम एट जी बी ram लो। computer के लिए भी एट जी बी ram अभी मिनिमम हो चुका है। तो मैंने computer और mobile दोनों के बात ही कर दिया, इसलिए mobile में एट जी बी ram तक आपको बिंदास काम चल जाएगा। आप मिड रेंज में सिक्स जी बी का ram का mobile भी ले सकते हो, बट फोर जी बी अभी थोड़ा ओल्ड हो चुका है। मेरा phone ऐसे भी फोर जी बी का है, इसलिए थोड़ा बहुत आ, मतलब लैग भी करता है, रिसेंट ऐप ओपन करने में भी थोड़ा प्रॉब्लम होता है। बट सिक्स जी बी का ram अभी मैंडेटरी हो चुका है, मतलब सिक्स जी बी का ram ही आप लो तो यही बेहतर होगा। और mobile में twelve जी बी का ram लेने का उतना भी कोई मतलब नहीं बनता अभी, अगर आप लो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, फ्यूचर प्रूफ रहेगा। तो यही था एक ram के बारे में छोटा सा वीडियो। अगर वीडियो को पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को शेयर करना, और नीचे रेड कलर का जो सब्सक्राइब बटन है उसको प्लीज़ क्लिक करके सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं सारे कंपोनेंट्स को कवर करने वाला हूं। तो मेरा ये सीरीज आपको कैसा लग रहा है वो भी कमेंट पर जरूर बताना। तो इस वीडियो को इतना ही, देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लेना, और मेरा सोशल मीडिया का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, चाहो तो फॉलो कर लेना। नमस्ते, मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट धमाकेदार वीडियो में।